दोस्तों, जब मैंने सुना कि Mulan का लाइव एक्शन वर्जन Disney बना रहा है तो मैं तभी से ही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था इस मूवी के लिए। और अब फाइनली Disney ने Mulan को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ कर दिया है। सबसे पहले आपको बताते चलें कि Mulan 1998 में आई एनिमेटेड फिल्म Mulan की ही कॉपी है, जिसे थोड़े बहुत चेंजेस के बाद बनाया गया है। Mulan को डायरेक्ट किया है Niki Caro ने और फिल्म में मुख्य किरदार निभाए हैं यिफे लियू, Donnie Yen, ली गोंग और जेट ली ने। दोस्तों, मैं हूं Vivek और आप देख रहे हैं Mulan का FilMi JUNCTION रिव्यू। Mulan एक ऐसी लड़की की कहानी है जो अपने उम्र की लड़कियों से अलग है। Mulan एक लड़ाके सैनिक के सारे गुण पहले से ही जानती है, पर परिवार और समाज उसे बार-बार ये याद दिलाता है कि वो एक लड़की है और उसे लड़कियों की तरह रहना चाहिए। एक दिन राज्य पर संकट छा जाता है और राज्य को सैनिकों की जरूरत पड़ती है, तो राजा आदेश देता है कि हर एक परिवार से एक लड़का चाहिए। Mulan अपने सेवानिवृत्त सैनिक पिता का लड़ाई का सामान लेकर जंग के मैदान में पहुंच जाती है। इसके आगे क्या होता है, इसके लिए आपको Mulan देखनी पड़ेगी। Mulan की कहानी एनिमेटेड फिल्म से ही ली गई है, तो बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। कहानी पहले की ही तरह इंगेजिंग है। जो कमी मुझे लगी वो कई सारे करेक्टर्स का इस Mulan में ना होना है, जैसे एडी मर्फी की आवाज़ वाला मुशु, चींटी के करेक्टर वाला क्रिकी और दादी का किरदार आपको इस वाली Mulan में देखने नहीं मिलेगा। मुशु और क्रिकी दोनों ही किरदारों का Disney ने मेकओवर कर दिया है। मुशु की जगह साइलेंट फिनिक्स ने ले ली है और क्रिकी की जगह क्रिकेट ने ले ली है। बाकी के सारे किरदार अपनी अपनी जगह हैं। नई Mulan की कहानी आपको जल्दी ही अपना बना लेती है और आप किरदार से जुड़ जाते हैं। किरदारों के डायलॉग अच्छे हैं। कहानी का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट कई सारे आइकॉनिक सीन्स का ना होना है, जैसे Mulan का बाल काटने वाला सीन इस बार आपको देखने नहीं मिलेगा। ऐसे ही कई और सारे सीन आपको इस बार देखने नहीं मिलेंगे, जो इसे थोड़ा सा इमोशनली कमज़ोर बनाता है। अगर आपने एनिमेटेड Mulan नहीं देखी है तो यकीन मानिए इन सारे सीन्स को आप मिस नहीं करेंगे, क्योंकि इस बार की Mulan को नए नज़रिए से लिखा गया है। डायरेक्टर Niki Caro की तारीफ़ करनी होगी कि Mulan की ओरिजिनलिटी को खोने नहीं दिया है और Mulan को काफ़ी रियलिस्टिक रखा है। उनके शानदार डायरेक्शन ने इस मूवी को एनिमेटेड मूवी की तरह ही फ्रेश रखा है। उनका कमांड हर एक डिपार्टमेंट पर देखने मिलता है। अदाकारी, कॉस्ट्यूम, सेट्स डिजाइन, ग्राफिक सारे के सारे अच्छे हैं। सिनेमेटोग्राफी और म्यूजिक भी अच्छे हैं। अगर परफॉर्मेंसेस की बात करें तो सभी ने शानदार काम किया है। Mulan बनी यिफे लियू ने हर एक सीन में दिल जीत लिया है। उनकी स्क्रीन प्रेजेंस बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बोरी खान बने Jason Scott Lee एक विलन के किरदार में शानदार लगे हैं। Donnie Yen कमांडर तुंग के किरदार में अच्छे लगे हैं। जेट ली भी राजा के किरदार में अच्छे लगे हैं। सबसे ज़्यादा चौंकाती हैं विच बनी ली गोंग, उन्होंने विच के किरदार में जान डाल दी है। ओवरऑल Mulan एक अच्छी फिल्म है जो अपनी ओरिजिनल एनिमेटेड सीरीज के बराबर तो खड़ा नहीं होती है, पर कहीं से कम भी नहीं लगती है। Mulan सिनेमा लवर्स के लिए एक विजुअल ट्रीट है जिसे आप पूरी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं। Mulan को मैं देता हूँ पाँच में से तीन स्टार। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।